Hello everyone, मैं हूं Mohammad Sohail. Welcome back to our channel Hyper Trade SB. अगर आप पहली बार यूट्यूब चैनल पे आए हैं तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए। आज मैं चार इंट्राडे स्टॉक्स पे बात करने वाला हूं। पहले मैं दो स्टॉक्स पे बात करूंगा, उसके बाद थोड़ा बहुत इंट्रोडक्शन होगा मेरा telegram channel का, फिर उसके बाद दो स्टॉक्स के ऊपर मैं बात करूंगा। दोस्तों आज हमारा पहला स्टॉक है विप्रो लिमिटेड एंड ये विप्रो लिमिटेड का 15 मिनट्स का इंटरडे कैंडल चार्ट है नेशनल स्टॉक एक्सचेंज एंड मैं हुलमा के साथ आज मैं स्ट्रैटेजी बनाने वाला हूं और कल के लिए इंट्राडे में कैसे ट्रेड करें आपको एक्सप्लेन भी करने वाला हूं। अभी देखिए प्रीवियस डे फ्राइडे के दिन मार्केट में पूरा, अब ये देखिए ये ट्वेंटी फिफ्थ मार्च है, ठीक है, twenty fifth March, twenty fifth March में सुबह से ही मार्केट के अंदर प्रेशर सेलिंग ही था, उसके बाद स्टॉक्स में भी सेलिंग देखने को मिला। सेलिंग के बाद ये ट्रेंड चेंज किया बाइंग के तरफ। अभी जब ट्रेंड चेंज किया, जब था बॉटम फिशिंग। बॉटम फिशिंग क्या होता है दोस्तों? बॉटम फिशिंग वो होता है जिधर स्टॉक ओवर सोल्ड होने के बाद फिर से बाइंग चालू होता है। जैसे ओवर बाइंग हो रहा है तो 60 ब्रेक करता है, प्रॉफिट बुकिंग के लिए उस ओवर बाइंग को कंटिन्यू करके ऊपर से नीचे लाता है। ये होता है हमारा आरएसआई। अभी आप देखिए इसके अंदर पोजीशन क्या बन रही है, इसके अंदर पोजीशन बन रही है बाइंग की। अभी यहाँ पे पोजीशन जो बाइंग की बन रही है, इस बाइंग पोजीशन के अंदर हम लोग ट्रेंड कैसे पकड़े? ऑलरेडी माइनस लेवल एमएसीडी में क्लब हो चुका, इसका मतलब ये है कि यहाँ से ऊपर ही जाएगा। और 40 आरएसआई ऑन कंसोलिडेशन है, इसका मतलब ये भी है कि यहाँ ओवर बाइंग स्टार्ट हुआ है। अभी हम लोग कैंडल में कैसा पहचाने कि ये ऊपर जाएगा, जैसे मैं अपने प्रीवियस इंटरडे स्टॉक्स के अंदर आपको बताता था, क्या बताता था दोस्तों, एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज होता है जो अपने कोई भी पर्टिकुलर कैंडल, ये भी कैंडल ही है, ठीक है, <laughs> मैं ड्रॉ करने नहीं आया। अभी कौन से भी पर्टिकुलर कैंडल का मिड रेंज ब्रेक करके हेड पे जा रहा है तो सेलिंग, कौन से मिड रेंज कैंडल को ब्रेक करके नीचे से जा रहा है तो बाइंग। ये होता है exponential moving average. Exponential moving average क्या है, वो ऐसे प्लेन मूविंग एवरेज होता था, पर यहाँ पे हुलमा क्या है पता है, हुलमा के अंदर अगर कैंडल का मिड रेंज ब्रेक कर रहा है, ऊपर से आ रहा है, तो यहाँ पे रेड कलर का इंडिकेशन दे देगा, क्या बोल के कि स्टॉक यहाँ से नीचे गिरने वाला है। जैसे जैसे नीचे आ रहा है, यहाँ पे भी देखो मिड रेंज ब्रेक किया पर ये ऊपर नहीं, ऊपर से नीचे आया, तो उसका मतलब ये है कि यहाँ पे भी सेलिंग प्रेशर। अब ये कैंडल का मिड रेंज ब्रेक किया, अब ये यहाँ से नीचे से जा रहा है, इसका मतलब ये है कि यहाँ पे बाइंग प्रेशर। इसका मतलब ये है विप्रो लिमिटेड के अंदर चाहे वो फर्स्ट हाफ हो सेकंड हाफ हो, प्रेशर ऑन बाइंग ही होने वाला है। तो मेरा कंप्लीट सजेशन है, अगर ये कल लाइव मार्केट में गैप अप ओपन हो गया तो ट्रेड मत करो, ट्रेड करना ही बेकार है, 3 से 4 रुपए मिलेगा, ज्यादा नहीं मिलेगा। अगर ये थोड़ा बहुत नेगेटिव भी ओपन करता है, इसका मतलब है पॉजिटिव ही जाएगा। तो मेरा सजेशन है 604 पे एंट्री लीजिए एंड पहला ब्रेकडाउन लेवल 608.50 पैसा पे है, तो मैं आपको पहले ब्रेकडाउन लेवल के हिसाब से 608 रुपीज का ओनली सिंगल टारगेट दे रहा हूँ, डबल टारगेट नहीं।
ये मेरा telegram channel है दोस्तों, telegram channel का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर अभी तक आप ज्वाइन नहीं किए हो तो ज्वाइन कर लीजिए। अगर आपको मार्केट में कोई प्रॉब्लम है या कोई दिक्कत है, कोई स्टॉक में अटके हुए हो और वो स्टॉक में काफ़ी समय से अटके हो, कहीं पे एवरेज करके निकलना नहीं आ रहा है, आपको प्रॉपर लर्निंग की ट्रेनिंग चाहे, चाहे वो ऑप्शन हो चाहे वो इक्विटी हो, आप मेरे इंस्टाग्राम पेज मुझे डीएम कर सकते हो। For intraday live test, stock market update के लिए आप मुझे टेलीग्राम पे ज्वाइन कर सकते हो। इंस्टाग्राम में आप डायरेक्ट डीएम करिए, आपके मैसेज का रिप्लाई मैं आपको दूंगा दोस्तों। ये सेकेंड इंट्राडे स्टॉक है दोस्तों एक्सिस बैंक का। एक्सिस बैंक का ये 15 मिनट्स का इंट्राडे कैंडल चार्ट है। अभी 15 मिनट्स इंट्राडे कैंडल चार्ट के हिसाब से जो हमारा एक्सिस बैंक लिमिटेड प्रीवियस कुछ दिन से twenty fourth, twenty fifth, twenty third से जो कंसोलिडेशन दे रहा था, ये कंसोलिडेशन में ओनली इंट्राडे हो सकता है पर पोजीशन होल्डिंग नहीं हो सकता है। क्यों नहीं हो सकता है? क्योंकि कंसोलिडेशन एमएसीडी वो इंडिकेट करता है जिधर बाइंग का भी प्रेशर आता है, इमीडिएट बायर खत्म हो जाके सेलर का प्रेशर आता है, सेलर्स खत्म हो जाके बायर का प्रेशर आता है, जिसे हम लोग बोलते हैं कंसोलिडेशन। एंड ऐसे ही कंसोलिडेशन एक्सिस बैंक में पिछले दो दिन से देखने को मिला, जिधर बायर का भी प्रेशर आ रहा है, सेलर का भी आ रहा है, बायर का भी आ रहा है, सेलर का भी आ रहा है, buyer seller buyer seller buyer. अभी ये जो बाइंग के पोजीशन में जो फ्राइडे लाइव मार्केट 25 मार्च को जो ये क्लोज किया, ये क्लोज किया नियर टू 60 लेवल। 60 लेवल वो होता है जिधर स्टॉक के अंदर ओवरबॉट हो चुकी और स्टॉक प्रॉफिट बुकिंग थोड़े दूर जाने के बाद लेगा। तो अभी यहाँ पे तो जो ओवरबॉट हुआ है, ओवरबॉट का परफेक्ट रैली भी आना बाकी है दोस्तों। तो मेरा सजेशन आपका ये है कि मंडे लाइव मार्केट में आपको एक्सिस बैंक लिमिटेड के अंदर फुल ऑन बाइंग पे ही ट्रेड करना है। बाइंग पे ट्रेड इसीलिए करना है क्योंकि ये ऑलरेडी अपना फाइनल ब्रेकडाउन लेवल दे चुका और ओवरबॉट है और माइनस लेवल पे। अगर ये गैप अप ओपन हो रहा है या कुछ लेवल्स ऊपर ऊपर हो रहा है तो इंट्राडे मत करिए। अगर ये नीचे ओपन हो रहा है लाइक 721, 722 तो हम लोग ट्रेड पकड़ सकते हैं। पर यहाँ पे हमारा और एक फाइनल ब्रेकडाउन लेवल है 730। अगर ये 730 लेवल पर डायरेक्ट ओपन कर रहा है तो ट्रेड ही मत करो, डायरेक्ट सेलिंग पोजीशन ही 730 से पकड़ो दोस्तों।